हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे फिर से Tejas Networks की। Tejas Networks जो कि एक मल्टी बैगर स्टॉक रहा है, देखेंगे तो आप अट्ठाईस तीस रुपये के आसपास यहाँ पर काम किया करता था और उसके बाद देखिए लगभग छः सौ रुपये के आसपास के लेवल को इसने टच किया है, पाँच सौ सत्तर के आसपास गया है स्टॉक। तो अच्छा मल्टी बैगर स्टॉक रहा है। पहले एक यहाँ पर देखिए एक रेंज में था, इस टाइप से मोमेंटम ऊपर का ही था बट एक रेंज में था। जैसे इस रेंज को इसने यहाँ पर ब्रेक किया उसके बाद देखिए ऊपर जाता हुआ नजर आया। ऊपर के लेवल से अच्छा खासा करेक्ट हो चुका है। अगर देखें पाँच सौ सत्तर रुपये का इसने यहाँ पर हाई लगाया, अगेन जो है पाँच सौ सत्तर के आसपास यहाँ पहुँचा और उसके बाद से चार सौ चौबीस रुपये के आसपास अभी जो स्टॉक है काम कर रहा है। लगभग डेढ़ सौ रुपये के आसपास के ऑलरेडी करेक्शन इसके अंदर हो चुकी है। तो किस टाइप का चार्ट पैटर्न ये फॉलो कर रहा है उसको हम देखते हैं, कहाँ पर हमें नज़र रखनी चाहिए। तो देखिए सबसे पहले वीकली चार्ट देख लेते हैं। 49 के आसपास की आरएसआई है, यानी आरएसआई थोड़ी सी वीक है। 60 के ऊपर जब भी स्टॉक जाता है आरएसआई में तो एक मोमेंटम बनता है। तो आप देखेंगे यहाँ पर भी 60 को क्रॉस किया तो यहाँ से भी मोमेंटम इसके अंदर बना। तो अभी थोड़ा सा वीक होता हुआ स्ट्रेंथ नज़र आ रही है। ऊपर के लेवल पे देखेंगे तो यहाँ पर एक अच्छा खासा जो है एक रजिस्टेंस जोन है। पहले इसी लेवल के ऊपर इसने सपोर्ट लिया था और जैसे इसको ब्रेक किया तो स्टॉक काफ़ी ज़्यादा नीचे भी गया। और उसके बाद देखिए यहाँ पर फिर से इसने रेजिस्टेंस फेस किया और नीचे का लेवल जो ये देखेंगे लाइन, ये पूरी की पूरी एक अच्छा खासा सपोर्ट जोन की तरह काम करती है। दो तीन बार स्टॉक अभी रिसेंट में भी इसी लेवल के आसपास आया है और वीकली कैंडल्स आप देख सकते हैं यहाँ पर बनती हुई नजर आई हैं। तो बिल्कुल ये जो सपोर्ट लेवल है आप देख सकते हैं इस टाइप से आपको दिखाई देगा, एक अच्छा खासा सपोर्ट लेवल है और इसके आसपास ही स्टॉक अभी भी बना हुआ है। अगर बात करें ऊपर के लेवल पे, यहाँ पर रेजिस्टेंस है और यहाँ सपोर्ट है और इसके बीच में स्टॉक काफ़ी टाइम से अपना काम कर रहा है। तो इसके बाद देखते हैं डेली चार्ट पे किस टाइप से स्टॉक दिखाई दे रहा है। डेली चार्ट पे देखिए इस टाइप से पूरा का पूरा आपको चार्ट पैटर्न इसका दिखाई देगा और आप देखेंगे कि यहाँ पर जो स्टॉक है लगभग इस लेवल के उस पर आ, के सपोर्ट पे इस टाइम पे बना हुआ है। जो क्लोजिंग बेस पे इसका जो ब्रेकआउट है, ब्रेकडाउन है जो नहीं हुआ है अभी, इसके ऊपर ही है, 424 के आसपास है। तो पहला लेवल आपको 408 और उसके बाद 402 का नज़र रखना है। अगर इनको ब्रेक करता है तो 385 के लेवल दिखा सकता है। 408 अहम लेवल है और उसके बाद 402 के आसपास का है और फिर 385 को टच कर सकता है, इन दोनों को ही ये ब्रेक करता है। तो अभी स्टॉक को ऊपर जाने के लिए सबसे पहले 435 का लेवल ब्रेक करना जरूरी है। 435 उसके बाद 450, ये दो जो लेवल्स हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं। अगर 450 को ब्रेक करता है तो एकदम से फिर इसके अंदर मोमेंटम बन सकता है। अगर आप ध्यान से देखें तो 450 के आसपास काफ़ी ज़्यादा रिएक्शन इसके अंदर पहले भी होता है। आप देखिए ये जो लाइन है ये 450 की है, आप देखेंगे यहाँ पर भी पहले रिएक्शन इसके अंदर ही हुआ है। अगेन देखिए नीचे आके सपोर्ट लिया है और अभी भी स्टॉक 450 के आसपास ही रिएक्ट कर रहा है। तो 450 को जब ये ब्रेक करेगा तो स्टॉक के अंदर मोमेंटम बन सकता है। बट चार को पहले ब्रेक करना जरूरी है। 435 के आसपास की क्लोजिंग आती है तो स्टॉक 450 तक जा सकता है और 450 को क्रॉस करेगा तो एक नया रास्ता इसके लिए खुलेगा जो कि इसको पाँच सौ रुपये के आसपास ले जा सकता है, पाँच सौ, पाँच सौ दस रुपये के हेर फेर में ले जा सकता है। बट उसको हम फिर से रिव्यू करेंगे। सबसे पहले लेवल आपको नोट रखना है 435, उसके बाद 450, उसके बाद का जो मोमेंटम बनेगा उसको हम दोबारा से रिव्यू करेंगे। नीचे का लेवल 408, 402 और 385, इन तीन लेवल्स के ऊपर आप नजर रख के चलिए। अहम है 400 के नीचे की अगर क्लोजिंग आती है तो 385 को टच कर सकता है। जब तक 400 के ऊपर है तो इसके अंदर एक स्ट्रेंथ बनी रहेगी। तो डेली चार्ट पे भी देखिए आर एस I forty seven के आसपास की है, यानी यहाँ पर भी थोड़ी सी स्ट्रेंथ लूज होती हुई नज़र आ रही है, बट स्टिल स्ट्रेंथ में है, इतनी ज़्यादा लूजनेस नहीं है। तो नीचे के लेवल पे अगर आपको 385 के आसपास कहीं पर भी स्टॉक मिलता है, जैसे यहाँ पर देखिए दो बार स्टॉक यहीं से बाउंस बैक हुआ है, तो आप देखिए 385 और अगेन जो है 385 के आसपास, तो यहाँ पर दो बार स्टॉक इन लेवल्स को टच कर चुका है। तो बिल्कुल आपको इस पर नज़र रखना है कि 385 के आसपास स्टॉक मिलता है तो आप ले सकते हैं, वहाँ से दो बार स्टॉक जो है बाउंस बैक कर चुका है। बट 450 के ऊपर की क्लोजिंग आना काफ़ी ज़रूरी है, जो कि ये लेवल बनते हैं। तो ऊपर 450 और तीन, नीचे 385, ये बिल्कुल अहम लेवल रहेंगे। 450 के ऊपर अच्छा मूवमेंट हो सकता है, बट 385 को अगर ब्रेक किया तो काफ़ी ज़्यादा नीचे जा सकता है। तो अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हैं तो बिल्कुल स्टॉप लॉस लगा के ट्रेडिंग कीजिए। अगर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो अभी थोड़ा सा कंसोलिडेट होने का वेट कीजिए, उसके बाद इसके अंदर पैसा लगा सकते हैं। Thank you, धन्यवाद।